जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, कल UP Police की ऑफिशियल साइट पर एक नोटिस जारी की गई थी। यहाँ पर जो फीस जमा करने की तिथि और संशोधन करने की तिथि बढ़ाई गई थी और यहाँ पर डिजी लाकर से भी संबंधित बातें हुई थी। तो बहुत सारे दोस्त यहाँ पर पूछ रहे हैं कि डिजी लाकर से फ़ोटो और जो है मार्कशीट वगैरह स्कैन करके करना ज़रूरी है कि नहीं और एग्ज़ाम डेट क्या निकल के आ रही है, इन सब के ऊपर चलिए बात करते हैं। दोस्त, चैनल पे नए हैं तो UP Police से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबाकर आल वाले सेक्शन पे क्लिक कर लेना है ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। यहाँ पर Mental Aptitude की भी आपको क्लास मिल जाएगी। एग्जाम डेट जल्द ही होने वाला है, आने वाला है, तो आप यह सब जरूर पढ़िएगा। यहाँ से पाँच से छः क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल आप यहाँ पर देख सकते हैं, यही सर्च करके टेलीग्राम पर आप जुड़ सकते हैं या फिर हम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे। हिंदी का प्रैक्टिस सेट और यह सब क्लास ऑलरेडी बहुत सारी अपलोडेड है। देखिए, कल यहाँ पर यह नोटिस जारी की गई थी और हम आपको बता नहीं पाए थे, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो इसमें बताया गया है, सबसे पहले आप लोग जान लीजिए जो लोग अब तक form नहीं भर पाए हैं, यहाँ पर एग्ज़ाम सॉरी यहाँ पर जो form के आवेदन तिथि है वह नहीं बढ़ाई गई है, ठीक है। जो लोग भर चुके हैं उसकी उसमें संशोधन करने की और फीस सबमिट करने की तिथि को बढ़ा दिया गया है। पहले सत्रह और अट्ठारह था, अब यहाँ पर बढ़ा करके सत्रह से बीस यानी कि सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, चार दिन कर दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे तो लिखा है तीसरा पॉइंट, इसमें लिखा है कि सत्रह से बीस तक शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन तथा जिन अभ्यर्थियों द्वारा अपने अभिलेख डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड नहीं कर पाए हैं वह डिजी लॉकर के माध्यम से अभिलेख अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह लिखने के बाद बहुत सारे दोस्त मैसेज करने लगे कि हम तो केवल और केवल स्कैन करके अपलोड किए हैं, क्या डिजी लॉकर से करना ज़रूरी है? तो जब यह संशय सबके मन में उठने लगा तो यहाँ पर बोर्ड ने फिर से यहाँ पर नोटिस जारी किया। उससे पहले हम आपको बता दें क्या-क्या आप संशोधन कर सकते हैं। तो आपके form भरने में कोई भी गड़बड़ी हुई है, ठीक है, ए टू जेड कुछ भी संशोधन कर सकते हैं। खासकर बहुत सारे दोस्त यहाँ पर मैसेज कर रहे हैं कि हमने साइन जो है ब्लू पेन से कर दिया है तो क्या हम संशोधन करें? तो देखिए, संशोधन कर लीजिए, क्योंकि उसमें लिखा था कि आप ब्लैक पेन से साइन कर सकते हैं, लेकिन आपने ब्लू से किया है तो कर दीजिए, कर दीजिए संशोधन, या फिर नहीं करेंगे तो ऐसा तो कभी हुआ नहीं कि UP Police का form साइन और फ़ोटो की वजह से आ, मतलब कि रिजेक्ट हुआ है। लेकिन रिस्क नहीं लेना है, यदि आपने गड़बड़ी कुछ भी किया है तो आप यहाँ पर संशोधन कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी, साइन भी संशोधन हो जाएगा, आप चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपका नाम में कोई गलती हो, ठीक है, पिन कोड में कोई गलती हो, मोबाइल नंबर में गलती हो, मार्कशीट नंबर आपने गलत डाल दिया हो, फोटो के पीछे का बैकग्राउंड कुछ दूसरा हो, तो आप निश्चित रूप से यहाँ पर संशोधन कर दीजिए। वैकेंसी इतने दिनों बाद आई है, कोई भी रिस्क नहीं लेना है, जो जो कहा गया है वैसे वैसे आपको form भर देना है, संशोधन कर देना है, ठीक है। आपकी कुछ भी गलती है तो संशोधन कर दीजिए, अब केवल संशोधन होगा और और पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जब लोगों के मन में संशय उठने लगा कि क्या हम डिजी लॉकर के माध्यम से ही अपलोड कर सकते हैं या फिर वैसे ही स्कैन करके अपलोड किए हैं तो हो जाएगा, तो बोर्ड का जो ऑफिशियल यहाँ पर ट्विटर हैंडल है इस पर इन्होंने नोटिस जारी किया, इस पर आप इन्होंने ट्वीट किया और ट्वीट में क्या निकल के आया आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। ट्वीट हमने टेलीग्राम पर भी डाला है, देख सकते हैं, तुरंत हमने अपलोड कर दिया था, भले ही आपको यूट्यूब से देरी में सूचना मिले लेकिन यहाँ पर तुरंत मिल जाती है। यहाँ पर लिखा गया है, इसका हमने हिंदी भी अनुवाद कर दिया है। यहाँ पर बताया गया है कि डिजी लॉकर विंडो उन लोगों के लिए है जिन्होंने डिजी लॉकर के एकीकरण से पहले स्कैन किए गए दस्तावेज अपलोड किए थे। डिजी लॉकर पर उपलब्ध प्रमाण पत्रों के लिए डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड करना प्राथमिकता है, लेकिन अनिवार्य नहीं। इसका मतलब है कि यदि आपने वैसे ही स्कैन कर के अपलोड कर दिया है तब भी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, लेकिन यदि आपने डिजी लॉकर से किया है तो वही प्राथमिकता थी, अगर किया है तो सही है, अन्यथा यहाँ पर अनिवार्य नहीं है। तो जिन्होंने डिजी लॉकर के माध्यम से नहीं किया है तो दोस्त कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपने स्कैन करके वैसे ही अपलोड किया है तो कोई भी समस्या नहीं है, अन्यथा सामान्य स्कैन अपलोड स्वीकार किया जाएगा, अस्वीकार नहीं किया जाएगा। भर्ती बोर्ड ज्वाइन करें Kanhaiya GS World, ठीक है। तो भर्ती बोर्ड ने खुद ही स्पष्ट कर दिया है कि कोई भी समस्या नहीं होगी यदि आपने वैसे भी अपलोड कर दिया है, तो आपके मन में जो चिंता थी वह हट गई होगी, ठीक है। आपने स्कैन करके अपलोड किया है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप डिजी लॉकर के माध्यम से करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन हम कहेंगे मत करिएगा। जब आपने वैसे ही कर दिया है तो कोई भी अब ज़रूरत नहीं है दोबारा पैसा वैसा साइबर कैफ़े वालों को देने की, ठीक है। तो यह तो हो गया, संशोधन भी हो गया। बाकी यहाँ पर एग्ज़ाम डेट की बात करें तो देखिए एग्ज़ाम डेट क्या बढ़ सकता है, तो देखिए यहाँ पर बढ़ने की कोई संभावना नहीं है। अगर इन लोगों को एग्ज़ाम डेट बढ़ाना रहता है तो जो फॉर्म में संशोधन करने की तिथि बस बढ़ाई गई है ना, वह नहीं बढ़ाते, ये लोग आवेदन करने की तिथि बढ़ा देते हैं। जैसे आपने अभी देखा होगा जो स्पोर्ट कोटा से वैकेंसी आई थी उसका आवेदन तिथि बढ़ गया था, कम फॉर्म था, इसमें तो बहुत फॉर्म पड़ा है, तो यह भी लोग बढ़ा देते, लेकिन यहाँ पर इसको नहीं बढ़ाया गया है, ठीक है। केवल और केवल संशोधन की तिथि बढ़ाई गई है। एग्ज़ाम डेट की बात करें तो एग्ज़ाम डेट दोस्त 18 फरवरी को ही आप 100% मान के चलिए 18 फरवरी को ही होगा। और जल्द ही आज कल परसों नरसों में जल्द ही आपको नोटिस भी देखने को मिल जाएगी कि आपका एग्ज़ाम डेट कब है, ऑफिशियल नोटिस आ जाएगी। फ़िलहाल अनऑफिशियल 18 फरवरी को ही मान करके आप तैयारी को करते रहिए, मात्र एक महीना बचा है। इसके अलावा बात करें फॉर्म कितना पड़ा है, तो इसका अभी तक एग्जैक्ट ऑफिशियल आंकड़ा तो नहीं निकला है, जल्द ही आपको आरटीआई या फिर अखबार के माध्यम से पता चलेगा। फ़िलहाल इसमें अनुमान जो है 40 लाख से लेकर के 42 लाख के लगभग यहाँ पर फॉर्म पड़ा है, एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं है, ठीक है। बाकी इतना पड़ा है, इसमें से बहुत सारे लोग फर्जी भी होंगे जिन्होंने केवल और केवल रजिस्ट्रेशन करके या फिर केवल जानने के लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया होगा। बाकी इतने के करीब आवेदन आए हैं, लेकिन घबराने वाली कोई बात नहीं है।
सारे लोग परीक्षा नहीं देंगे। परीक्षा मात्र यहाँ पर लगभग 28 से 30 लाख के करीब ही लोग देने वाले हैं, इतने ही करीब आपको देखने को मिलेंगे, सब अनुमान है। बाकी ऑफिशियल आंकड़ा जल्द ही पता चल जाएगा। यदि आपको एग्जैक्ट पता है कितने form पड़े गए तो ज़रूर बताइएगा। बाकी लगभग में इतना है, आपका एग्जाम डेट 18 फरवरी को होना है, बस इसी को मान करके तैयारी करना है। form के लगभग इतने ही पड़े हैं, ठीक है। और कुछ पूछना हो तो नीचे ज़रूर कमेंट करिएगा। और हमने लगभग सभी आपको बता दिया जो भी जानकारी निकल करके आई थी। बाकी चैनल पे नए हैं तो दोस्त सब्सक्राइब कर लीजिएगा अपडेट के लिए। और यहाँ पर जो लोग भी अभी तक, ठीक है, यह सब क्लास नहीं देखे हैं तो ज़रूर आप देखिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर हुए हैं, चाहे यूपीएसआई हो, यूपी कांस्टेबल हो, ठीक है, आ, या फिर एएसआई हो, वहाँ से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे सभी के सभी हमने ऑलरेडी यहाँ पर करा दिए हैं। और चैनल के प्लेलिस्ट में Mental Aptitude के नाम से बना भी होगा। और वर्तमान में देखें तो बहुत सारे लोगों ने देख लिया है। जो ये स्क्रीनशॉट है पहले का, यहाँ पर लगभग छः सात हज़ार लोगों ने यहाँ पर देख लिया है। बहुतों लोग देख रहे हैं, आप भी देखिए। और मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्त जय हिंद। आपको कुछ भी पूछना हो तो नीचे आपके लिए कमेंट खुला है। और अभी जल्द ही हमने हिंदी की क्लासेस अपलोड की हैं विश्व हिंदी दिवस से, वहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। अभी हाल ही में फिजी में विश्व सम्मेलन हुआ था, वह सब जितने भी लेटेस्ट हैं सब अपलोड हैं, आप जा कर के देख सकते हैं। जय हिंद।